Hello my dears, how are you? I hope you feeling so very good. स्वागत है आपका आपके ही चैनल BIOLOGY FACTS में। My dear, आज इस वीडियो में लेकर आया हूँ मैं आपके लिए वायरस जिसका नाम है H3N2। कुछ टाइम से ये वायरस चर्चा में आ रहा है, तो आइए देखते हैं कि ये वायरस है क्या। जैसे कि अभी अभी हमने देखा कि कोरोना वायरस कितना ख़तरनाक वायरस था, अभी अभी इसका जो प्रभाव है कम हुआ है, है ना। तो अब ये नया वायरस आ गया है H3N2 VIRUS। तो इसके बारे में हम जानते हैं कि ये वायरस क्या है, कैसे इसका TREATMENT है, कैसे इसके SYMPTOMS हैं, किस तरह का ये वायरस है, है ना, तो उसके बारे में जानते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि ये H3N2 VIRUS है, है ना। सो ये H3N2 VIRUS है, तो वायरस है यार, ख़तरनाक तो होगा ही, है ना, वायरस है ख़तरनाक होगा, है ना। तो इसके बारे में हम जानते हैं। सो नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ H3N2 VIRUS, ये NEW VIRUS है, अभी आया है, है ना, INDIA में आ गया है। और अभी हमने देखा है कि इसके जो केसेस भी आ गए हैं, है ना, कहते हैं कि 90 केसेस आ गए हैं और इसमें जो दो डेथ भी हो गई हैं, कि अभी यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि INDIA record first two H3N2 flu death in Haryana and Karnataka में, ठीक है। जो दो न्यू डेथ हुई हैं, है ना, हरियाणा में और कर्नाटका में, इसकी दो डेथेज हो गई हैं, ठीक है, इस, इस वायरस की वजह से हुई हैं बच्चा, ठीक है, इन वायरस की वजह से ये डेथ हुई हैं। सो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं क्या हुआ है, the union health minister on Friday advise state to be an alert after two H3N2 death after reported from Haryana and Karnataka. जब से हरियाणा और कर्नाटका में डेथ के केस बढ़े हैं तो सरकार में भी इसकी बहुत ज़्यादा, आ, उत-, आ, इसके बारे में जानना शुरू किया है, उन्होंने भी, उन्होंने भी इसके बारे में देखना शुरू किया और वो भी, आ, इसको, आ, कैसे रोक सकें वो भी काम कर रहे हैं। क्या हुआ है कि 90 केसेस, मैंने कहा था ना कि 90 cases on this virus have been reported across the country, पूरी कंट्री में 90 केस इसके आ चुके हैं, है ना, दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं ना, 90 केसेस आ गए। और India council of medical research ICMR announce that the recent uptick in cases of intensive cough, uh, cough lasting over, मतलब कि इसमें पता है क्या हुआ है कि पहले जब हमारा, uh, क्या होता था कि जब खांसी बुखार होता था तो पहले ठीक हो जाता था, है ना, खांसी बुखार पहले ठीक हो जाता था, बट इस केस में अब ठीक नहीं हो रहा। पहले क्या होता था कि टू थ्री वीक्स में, टू थ्री वीक्स में ठीक हो जाता था, अ, मतलब कि पहले क्या होता था कि वन टू, अ, वन या फिर एक दो वीक्स में, अ, ठीक हो जाता था, बट अब क्या हो रहा है कि ठीक ही नहीं हो रहा। अब क्या हो रहा है कि ठीक ही नहीं हो रहा, अब ये बढ़ गया है दो से तीन से तीन से चार वीक तक। ये पहले तो बुखार खांसी रहता है, उसके बाद इसके स्टेजेस आगे आगे बढ़ते जाते हैं, है ना। तो several part of India can be link to influenza है। तो इसमें क्या होता है कि इन्फ्लुएंजा ए के साथ लिंक करता है और H3N2 influenza A की ही सब टाइप है। तो क्या है इसमें थोड़ा सा मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इन्फ्लुएंजा ए क्या होता है, लाइक मतलब कि ना influenza A B C D ऐसे कुछ टाइप्स होती हैं, ठीक है। और इनमें से ए बी सी डी में से, ठीक है, ए जो इन्फ्लुएंजा ए है उसकी सब टाइप है हमारी H3N2 VIRUS, ठीक है। जैसे कि इन्फ्लुएंजा ए की सब टाइप है H3N2 VIRUS, ठीक है। सो मतलब कि इसमें क्या है सिंपल, अ, जैसे आपने देखा होगा स्वाइन फ्लू, कहीं ना कहीं स्वाइन फ्लू की तरह भी है, है ना। सो ये एक तरह का फ्लू है, एक तरह का वायरस है कि पहले तो मतलब कि सिंपल इसमें क्या होता है कि फीवर होता है, उसके बाद नेक्स्ट ये आगे आगे वॉमिटिंग्स वगैरह सारे symptoms आने लग जाते हैं जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सिंपल क्या हुआ है कि अभी इसके नब्बे केसेस आ गए हैं और दो डेथ्स भी हो गई हैं। और पहले ये सिंपल एक दो वीक तक बुखार होता था कि ठीक हो जाता था, पर इस केस में क्या हो रहा है कि ये बुखार खांसी ठीक ही नहीं हो रहा है और ये आगे स्टेजेस बढ़ती जा रही हैं। सो नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ क्या हो रहा है कि what is H3N2 virus, है ना, इन्फ्लुएंजा ए, है ना, क्या हो रहा है कि influenza A further classify into different subtypes and one of them is H3N2। जो इन्फ्लुएंजा ए है उसकी आगे फर्दर कुछ टाइप्स होती हैं, आगे फर्दर कुछ टाइप्स होती हैं और उन टाइप्स में ही हमारा क्या है, एक ये वायरस है जिसका नाम है H3N2 virus, ठीक है। क्या हो रहा है, according to United State Center for Disease Control and Prevention CDS, H3N2 caused 1968 flu pandemic that led to death around 1 million. पहले मतलब क्या हुआ था कि 1968 में कुछ ऐसा ही वायरस आया था, ऐसा ही फ्लू आया था जो कि पेंडेमिक था और उसने लगभग एक लाख डेथ कर दी थी ग्लोबली, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक भी है, ठीक है। One million people globally, about the one lakh in the US, ठीक है। सो इसकी वजह से एक लाख तक डेथ्स भी हो गई थी, एक लाख लोग इससे पीड़ित हो गए थे, ठीक है। इतना खतरनाक भी था। पहले आया था इसके तरह का फ्लू, ठीक है, जो कि पेंडेमिक था। कहते हैं इसके symptoms क्या हैं, इसके symptoms क्या हैं, are it symptoms similar to that any other flu, जैसे दूसरे फ्लू होते हैं उसी की तरह इसका भी जो ये फ्लू है उस वैसे ही symptoms हैं। इसमें क्या होता है, कफ होता है, फीवर होता है, बॉडी बॉडी एक होता है, ठीक है, हेडेक होता है, ऐसे कई बीमारी हो जाने होने लगती हैं, है ना, nose and stream fatigue and उसके बाद वॉमिटिंग, ये सारे डायरिया, है ना। तो ये क्या होता है, सिंपल इसके symptoms हैं। क्या है बच्चा, symptoms हैं, ठीक है, ये symptoms हैं सिंपली, मतलब कि हर एक बीमारी में भी ऐसे होता है। वैसे पहले फीवर होता है, कफ होता है, बॉडी पेन, ऐसे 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 करते क्या होता है कि आगे आगे ये बढ़ता जाता है और जब हम इसको रोक नहीं पाते तो एंड में क्या हो जाती है बच्चा, डेथ हो जाती है, और क्या है ना। सो यही है H3N2 virus, ये भी ठीक है, ये भी एक तरह का फ्लू है, है ना। और ये भी कहते हैं कि जो ये फ्लू है स्वाइन फ्लू की तरह ही है, जैसे कि स्वाइन फ्लू में व्यक्ति बीमार होता है वैसे कुछ ऐसा होता है। तो इन्फ्लुएंजा की बात कर रहे थे हम, है ना। इन्फ्लुएंजा जैसे मैंने कहा था A B C D type का होता है, बट जो ये H3N2 virus है ये जो हमारा इन्फ्लुएंजा ए का ही टाइप है, ठीक है, ए और बी, इनमें कह देते हैं कि ए और बी का कुछ जनरली इसमें टाइप होता है। तो इन्फ्लुएंजा ए और बी के बारे में हमारे हमारे लिए जानना ज़रूरी है। सो इन्फ्लुएंजा ए और बी क्या है, ठीक है, जैसे कि अगर मैं बात करूं influenza A can significant can cause significant disease, ठीक है, और ये जनरली कोज माइल्डर डिसीज़। तो जो ए होता है ना वो ज़्यादा खतरनाक होता है एज़ कंपेयर टू बी, ठीक है। इसमें कोज सिग्निफिकेंट डिसीज़ होता है, cause can cause significant disease, ये जनरली कोज माइल्डर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात करूँ, ये ह्यूमन एनिमल्स अल्सो, ये ओनली ह्यूमन, ठीक है, ये ह्यूमन और इंसानों और जानवरों में भी हो सकती है, ये सिर्फ अकेले इंसानों में। नेक्स्ट मैं बात करूँ can cause pandemic and epidemic, ठीक है, epidemic and pandemics world wide तक जा सकती है, ये बहुत खतरनाक है ना। और ये क्या होता है, जनरली एपेंडेमिक।
Milder cause mild cause milder pandemic, ठीक है, ये था, ठीक है। इसमें क्या है, सिंपली जो खतरनाक तो दोनों ही है, अगर मैं बात करूँ खतरनाक तो दोनों ही है, है ना, वो भी ह्यूमंस को हो रही है, ये ह्यूमंस एनिमल इस सभी को हो रही है, है ना। तो इससे हमारे सारे वातावरण को खराबी हो रही है, हमारे सारा वातावरण इससे खराब हो रहा है, है ना। सो ख़राब दोनों ही है, बट जो मैं कह रहा हूँ इन्फ्लुएंजा ए जिसमें H3N2 virus इसकी सब टाइप है ना, सो वो भी खतरनाक है, वो ज़्यादा खतरनाक है, ठीक है, जिससे अभी लोग पीड़ित हो रहे हैं, ठीक है। सो अगर मैं बात करूँ कौन सा एज ग्रुप इसमें ज़्यादा पीड़ित हो रहा है, बहुत मतलब कि जिसको परेशानी हो रही है, सिंपली हर एक फ्लू हर एक वायरस उसी को ज़्यादा होता है जिसका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, है ना। अगर कोई व्यक्ति है जिसका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है उसको ये वायरस होगा, है ना। तो बच के रहो, बचे कैसे, सिंपली यार क्या करोगे, अपने फेस को ढक के रखो, है ना। अब जैसे कि कोई ऐसा एरिया जहाँ पर बहुत सारे लोग जा रहे हैं वहाँ पर अपना फेस ढको, मास्क लगाओ, सैनिटाइज करो, है ना, हाथों को, तो वैसे ही जैसे हम कोरोना में करते थे, है ना। तो कह रहे हैं कि which age group is more vulnerable, ठीक है। इसमें क्या होता है, कौन से वैल्यूएबल, ठीक है, कौन से एज ग्रुप में ये ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो कौन सा एज ग्रुप है, सिंपली हमारा फिफ्टीन ईयर्स ओल्ड जो बच्चे होते हैं, जो बिलो छोटे बच्चे पंद्रह से नीचे और फिफ्टी ईयर से ज़्यादा, below the age fifteen years old और अबव फिफ्टी ईयर्स ओल्ड एज, ठीक है, ग्रुप, उसमें ये क्या होता है कि ये ज़्यादा मतलब कि ये बीमारी ज़्यादा देखी जा रही है। And also children and other those which comorbid like asthma, diabetes, heart disease, है ना, immune weakened immune system and this type of patient patients are at high in risk, ठीक है। सिंपली ये क्या कहा गया है कि जो बच्चे होते हैं पंद्रह पंद्रह साल से नीचे उनको तो ये होगा क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम भी कमज़ोर होता है, और पचास साल से ज़्यादा वाले जो बुजुर्ग होते हैं उनका इम्यून सिस्टम भी क्या होता है, कमज़ोर होता है। सो कौन से एज ग्रुप को ये ज़्यादा हो रही है, इन दोनों एज ग्रुप को ये ज़्यादा हो रही है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट मैं बात करूँ, कुछ कहते हैं ऐसे चिल्ड्रन भी होते हैं जिनको अस्थमा होता है, डायबिटीज़ होती है, हार्ट डिसीज़ होती हैं, जिनका सिंपली इम्यून सिस्टम कुछ ज़्यादा वीक होता है, तो उनको ये बीमारी देखी जा सकती है, ठीक है, उनको ये बीमारी हो सकती है, तो वो ज़्यादा इससे बच कर रहें, ठीक है। और सिंपली यही होता है, मतलब कि हर एक जो फ्लू होता है ना, वायरस होता है, उसको ही ज़्यादा होता है जिसका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है और जिसे पहले कोई ना कोई बीमारी हो, ठीक है, उसी को ये बीमारी होती है, ठीक है। सो अपने इम्यून सिस्टम को अच्छा करके रखें। तो इसका एक तरह के TREATMENT क्या होगा, है ना, खुद ही सोच कर देखो। देखो अभी इसकी वैक्सीन वगैरह तो कुछ है नहीं, है ना, तो क्या होता है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें बचा कर रखना चाहिए अपने शरीर को। आपको पता है कि हमने देखा गया कि इसमें बुखार होता है, वॉमिटिंग आती है, ये सारी चीज़ें होती हैं ना, तो ये सारी चीज़ें आने ही मत दो इन्हें, यहीं पर आ, मतलब किसी को बुखार हुआ है तो वो पहले ही ठीक हो जाए, उसी बुखार की मेडिसिन ले ले, बुखार को सही कर ले, ठीक है। आप हल्दी वाला दूध पियो, है ना, क्या होता है कि दूध पियो, हल्दी वाला दूध पियो। इसके अलावा हम जहाँ पर भी जा रहे हैं आप अपने फेस पे मास्क लगाओ, है ना, और इसके अलावा अपने हाथ धोते रहो, सैनिटाइज़ करते रहो। तो ये सारी चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें, एटॉमिक हैबिट्स, अपनी आदतें, ये छोटी छोटी आदतें डालो ताकि आप अपने शरीर को सही रख पाओ और वायरसेस फ्लू से बच पाओ, है ना। ये तो चलो कोई बात नहीं, हम हमें अपनी डेली लाइफ में भी इन चीज़ों को अपनाना चाहिए ताकि आने वाले टाइम पे अगर कोई और बीमारी भी आई तब हम उससे बच जाएं, है ना, अपना इम्यून सिस्टम को सही रख पाएँ, है ना। तो ये तो हमारी सिंपली आदतें होनी चाहिए जो हमें बनानी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ TREATMENT, TREATMENT तो भाई यही है जो भी मैंने बताया। और ये क्या है, consult doctor before taking any medicine. अगर आप कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं तो भाई डॉक्टर से पूछो, ऐसे ही बिना आ, किसी गूगल वगैरह से देख कर भी मेडिसिन ना मत लो, क्योंकि है ना हर एक की बॉडी का स्ट्रक्चर अलग होता है, हर एक का इम्यून सिस्टम अलग अलग होता है, तो मेडिसिन सभी अलग अलग लो, है ना। So consult doctor before taking any medicine. कोई भी मेडिसिन लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछ लें, बिना किसी डॉक्टर के से पूछे अपने घर का डॉक्टर ना बने, ठीक है। सो आशा करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा कि ये H3N2 VIRUS क्या है, ठीक है। यही था इसमें। अगर मैं आपको फिर से बताऊँ क्या था ये, सिंपली हमने देखा था इसके बारे में। सबसे पहले अगर मैं बात देखूँ तो हमने H3N2 VIRUS के बारे में जाना था कि what is H3N2 VIRUS। यहीं से बात असली शुरू हुई थी कि पहले ही आया था तो इसने बहुत सारा आतंक मचा दिया था। इसके symptoms क्या हैं, कफ, फीवर, बॉडी हेडेक, है ना, ये सारी चीज़ें। उसके बाद इन्फ्लुएंजा था, ये इन्फ्लुएंजा ए का सब टाइप है, याद रखना H3N2 influenza A का सब टाइप है। और इसमें हमने डिफरेंस देखा था इन्फ्लुएंजा ए और बी का, ठीक है। इसमें हमने डिफरेंस देखा, उसको समझा कौन से एज ग्रुप को ये ज़्यादा हो रही है। उसके बाद नेक्स्ट हमने देखा इसका TREATMENT क्या है, ठीक है। तो यही था अभी तक H3N2 VIRUS। अभी इसके बारे में यही हमें जानकारी मिली है, इसके बारे में अभी हमें यही पता चला, यही चीज़ें पता चली हैं। सो कोई और नया अपडेट आता रहेगा तो हम आपको बताएंगे। सो अभी तक तो यही है। अगर कोई भी चीज़ इसके रिलेटेड हमें पता लगती है तो हम जल्द से जल्द आपको कंसर्न करेंगे, ठीक है। So thank you guys, thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।